दो minute में yog.
नमस्ते, मैं हूं Acharya Pratishtha और हम बात कर रहे हैं gastric प्रॉब्लम की, Acidity की। जो लोग खाने की गड़बड़ी के कारण Acidity के शिकार हो जाते हैं, वो अगर निरंतर योग का योग की साधना करते हैं, योगाभ्यास करते हैं, तो वो अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। कल भी आपने जाना था कि कौन से वो टिप्स हैं, कौन सी वो क्रियाएं हैं जिनका निरंतर अभ्यास आपको Acidity से दूर रखता है। और आज हम कर रहे हैं पवन मुक्त आसन। यथा नाम तथा गुणा, इसका नाम ही है पवन मुक्त। ये पवन को मुक्त कर देता है, हमारे शरीर से सारी gas को दूर कर देता है। पवन मुक्त आसन के लिए आप अपने आसन पर लेट जाएंगे। ये ध्यान रखें कि इसका अभ्यास आप जमीन पर लेट करके ही करेंगे। इस प्रकार से कोहनियों का सहारा लेते हुए कमर के बल लेट जाना। हम इसका मॉडिफाइड वर्जन आपको दिखा रहे हैं जो कि सभी लोग कर सकते हैं। मॉडिफाइड वर्जन में आप सबसे पहले दाएं पैर को इस प्रकार से फोल्ड कर लेंगे और फिर थाइज को पेट के अगेंस्ट लाते हुए अपने हाथों से पकड़ लेंगे। गर्दन को उठाना और अपनी चिन को घुटने से छूने की कोशिश करना। इस स्थिति में तीन से चार सांस तक रुकना, फिर सांस भरते हुए पहले सर को वापस ले आएंगे, फिर पैर को जमीन पर टिका देंगे और पैर को घसीटते हुए वापस पूर्व स्थिति में ले जाएंगे। इसी प्रकार से बाएं पैर को फोल्ड करेंगे, चिन को घुटने से छूने की कोशिश। फाइनल पोजीशन में तीन से चार बार सांस लेना, सांस छोड़ते हुए दोनों पैर को फिर से जमीन पे ले आना और घसीटते हुए वापस ले जाना। फिर दोनों पैरों को एक साथ हिप्स के नजदीक लाना, एड़ियों को। सांस भरते हुए दोनों पैरों को पेट के अगेंस्ट प्रेस करना, चेहरे को उठाते हुए चिन को घुटनों से छूने की कोशिश। सांस छोड़ते हुए गर्दन को जमीन पे ले आए, सर को जमीन पे ले आए, दोनों पैरों को जमीन पर टिका दें और धीरे धीरे से पैर को घसीटते हुए सीधे ले जाएं। शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ दें। थोड़ी देर रिलैक्स करने के बाद करवट लेकर के आप बैठ जाएंगे। एक चीज आपको जो ध्यान में रखनी है वो ये है कि पवन मुक्त आसन का अभ्यास हमेशा दाएं पैर से ही शुरू करना है, यानी कभी भी आप बाएं पैर से इसको शुरू नहीं करेंगे, आप इसको दाएं पैर से ही आरंभ करेंगे। साथ में जब आप भोजन कर लेते हैं तो भोजन करने के बाद आठ सांस आप दाएं करवट लेटें, सोलह सांस आप सीधा लेटें कमर के बल और बत्तीस सांस आप बाएं तरफ लेटें। यदि आप ऐसा नियमित रूप से करते हैं तो आप देखेंगे आपका खाना अच्छे से हजम हो जाएगा, Acidity आपसे दूर हो जाएगी, आप स्वस्थ रहेंगे। कल का एपिसोड जरूर देखिएगा। कल हम आएंगे एक नई समस्या और नए समाधान के साथ।
दो minute में yog.